गुरुवार की शाम को लगबग साड़े पांच बजे संस्करती युनिवर्शिटी के सामने दद्धी गड़ी मार्क पर नाले में बंद बैग में एक अग्यात महला का शम मिलने से इलाके में संसनी फैल गई जिसे देखने के लिए ग्रामीनों का हुजूम उमर पड़ा इसकी सूचना इस्थानी लोगों ने इलाका पुलिस को दी वहीं सूचना मिलते ही छाता कोतवाली इंस्पेक्टर अजय कोसल अपनी टीम के साथ मौके पर पहुचे और नाले से मेहला के शब को निकाल कर शिनाक्त करने की कोशिश की लेकिन महला की शिनाक्त नहीं हो सकी महला के दाहिने हाथ पर रानी और एन नाम लिखा हुआ था जिसकी उम्र करीब 30 वर्स बताई जा रही है अभी तक ये इस पश्ट नहीं हो पाया कि ये महला का शब यहां किस तरह से आया इस्थानिय लोगों ने हत्या की आशंका जताई वहीं छेत्रा अधिकारी वरुन कुमार सिंग ने बताया कि संस्कृति यूनिवर्सिटी के सामने एक अग्यात महला का शब मिला है जिसकी शिनाक्त के लिए उसके फोटो सारवजनिक कराए गए है यह देखे चाता ठाना जन्पन मतुरा में संस्कृति यूनिवर्सिटी के पीछे एक नहर के पास एक अग्यात महला की डेट वाड़ी मिली है अभी उसकी शिनाक्त नहीं हो पाई है हम लोगों द्वारा उसकी डेट वाड़ी की फोटो फिक्स हर जगा सर्कुलेट कर दिया गया उसकी शिनाक्त होते ही आवश्यक वैदानी कारवाई जो पुलिस द्वारा है उनकी जाएगे